हेलो फ्रेंड्स, तो कैसे हो आप? तो बहुत सारे दोस्त जिन्होंने अभी अभी nursing पास आउट कर रखी है रिसेंटली, और वो चाहते हैं कि जब तक उनकी रजिस्ट्रेशन नहीं आती, क्योंकि रजिस्ट्रेशन आने में कम से कम छः से सात महीने का टाइम लग जाता है, तो उनको ये होता है कि जब तक रजिस्ट्रेशन नहीं आती तब तक क्या करते हैं कि किसी हॉस्पिटल में चले जाते हैं। जैसे कि मुझे बहुत सारे स्टूडेंट्स फ़ोन करते हैं, मैसेज करते हैं, कमेंट करते हैं कि हमारी रजिस्ट्रेशन नहीं आई, कोई बोलता है हमारी प्रोविजनल रजिस्ट्रेशन आ गई, कोई बोलता है कि अंडर प्रोसेसिंग में है तो हमें किसी हॉस्पिटल में जॉब बता दो, मैक्स फोर्टिस या ऐसे वाले हॉस्पिटल में। तो मैं सबको एक ही चीज़ बोलता हूँ कि जा तो अभी वेट कर लो, घर पे रहो, अपना वेट करो, थोड़ा टाइम पढ़ाई कर लो, जब रजिस्ट्रेशन आती है तो आना। क्यों बोलता हूँ मैं? क्योंकि जितने भी हॉस्पिटल सौ बेड से ऊपर है, मोस्टली हॉस्पिटल एन के अंडर आते हैं। तो एन की गाइडलाइन है ये कि कोई भी स्टाफ जिनके पास अभी तक रजिस्ट्रेशन नहीं है, मतलब जो रजिस्टर्ड नर्स नहीं है, वो हॉस्पिटल में काम नहीं कर सकता। तो इसलिए वो क्या करते हैं, वो लगाते नहीं है। अगर लगाते हैं तो वो आपको दस हज़ार, बारह हज़ार, पंद्रह हज़ार देते हैं। तो उस टाइम पे आ, हर किसी बंदे की सिचुएशन अलग अलग होती है। किसी ने किसी से पैसे लेके मतलब nursing करी होती है, या किसी के घर वालों ने बहुत मुश्किल से करवाई होती है। इस सिचुएशन पे आके अब उनको जॉब चाहिए, तो लेकिन जॉब के लिए फिर अलग अलग हॉस्पिटल में जाते हैं। सब जगह से एक ही फ़ोन, सब जगह पे एक ही आंसर होता है कि जैसे ही आपकी रजिस्ट्रेशन आती है तो आ जाना। तो उस टाइम पे अगर आप मुझसे पूछते हो तो मैं आपको बोलता हूँ वेट करो। तो आज ये वीडियो में इसी चीज़ का सोल्यूशन लेके आया हूँ मैं, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट की यही होती है कि जब तक हमारी रजिस्ट्रेशन नहीं आती हम बैठ नहीं सकते, हमें कुछ काम करना है, कुछ पैसे कमाने हैं, ये सब मन में होता है। तो पैसे तो खैर हर किसी को ही चाहिए, तो इसलिए आज की ये वीडियो में स्पेशल इसी चीज़ में हम बात करने वाले हैं। मतलब इस चीज़ के लिए आप क्या कर सकते हो, अपना जो टाइम है उसको वेस्ट होने से कैसे बचा सकते हो, कैसे टाइम को यूटिलाइज़ कर सकते हो। तो अगर आप भी हॉस्पिटल में जाके दस बारह हज़ार की नौकरी करना चाहते हो तो उससे अच्छा सोल्यूशन है Home Care का। वैसे तो मैं खुद ही अपनी वीडियो में ये चीज़ बोलता हूँ कि Home Care के लिए मत जाओ, लेकिन उसकी ये कंडीशन है। कंडीशंस ये है कि अगर आपके पास रजिस्ट्रेशन है तो मैं अभी भी यही आपको बोल रहा हूँ कि Home Care के लिए मत जाओ। लेकिन अगर आपकी रजिस्ट्रेशन नहीं आई है, आपने बी जी एन एम या बी एस सी कंप्लीट कर ली है और आप चाहते हो कि कुछ थोड़े बहुत पैसे मैं कमा लूँ, मतलब जब तक आपकी रजिस्ट्रेशन नहीं आती तब तक के लिए, तो उसके लिए सबसे बेस्ट जो ऑप्शन है वो है Home Care की। Home Care के लिए आप antara homecare को प्रेफर कर सकते हो। antara homecare जो है वो आप अगर गूगल पे भी देखोगे तो मुझे लगता है दिल्ली में सबसे जो टॉप पे आती है वो अंतारा वाली आती है। तो अंतारा हेल्थ केयर सेक्टर जो Home Care सेक्टर में बहुत अच्छी फैसिलिटीज़ देता है, पेशेंट्स को भी, स्टाफ को भी। तो इसका जल्दी से मैं आपको बेनिफिट्स बता देता हूँ क्या क्या है। देखो एज ए फ्रेशर अगर आप किसी भी हॉस्पिटल में जाते हो आ, मतलब आपकी रजिस्ट्रेशन के बाद, तो आपको कोई 21 देगा, कोई 22 देगा, कोई 23 देगा, कोई 24 देगा, इससे ज़्यादा कोई नहीं देगा, ठीक है। और उसमें भी आपका पीएफ फंड ये वो सब सब कुछ कट कटा के मतलब बीस उन्नीस बीस हज़ार आपके हाथ में आएगी। वहीं अगर आप Home Care में जाते हो, अंतारा में जाते हो, वहाँ पे आपको आराम से वो पच्चीस से तीस हज़ार रुपया देते हैं, ठीक है। As a nursing, as a fresher nurse अगर आप जाते हो तो पच्चीस से तीस तीस हज़ार तक आपको सैलरी देते हैं वो। उसके बाद आ, अलग से कुछ इंसेंटिव्स मिलते हैं, जैसे कि अगर आप जी एन एम या बी एस सी करके जा रहे हो तो आपको फिफ्टीन हंड्रेड मतलब पंद्रह सौ रुपये पंद्रह दिन का मिलता है। तो प्लस अगर आप तीस दिन का लगा लो तो तीन हज़ार रुपये आपको वो मिल जाता है, ठीक है। और उसके बाद जो तीसरी सबसे बड़ी चीज़ है वो है कि जब आप जाते हो, मान लो वैसे तो विद इन टेन किलोमीटर के रेडियस में आपको जॉब मिलती है, किसी के भी मतलब होम में आपको जाना होता है एक पेशेंट के लिए, तो वहाँ पे अगर आप बारह घंटे की जॉब कर रहे हो, मतलब डे ड्यूटी कर रहे हो, है ना, उसमें क्या होता है कि जैसे आप घर से लेके वहाँ पे जा रहे हो, है ना, तो मतलब कितने किलोमीटर है, दो चार पाँच छः जितने भी किलोमीटर होता है, जितना भी आपका किराया लगता है जाने आने का, तो वो भी आपको वो प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। तो उसमें क्या होता है कि जैसे मान लो कि जैसे मान लो मैं Home Care में काम कर रहा हूँ, तो मैं उनको बोल दूँगा कि मैं ऑटो से जाता हूँ, मेरा वन फिफ्टी रुपीज़ किराया लगता है, तो वो क्या करेंगे, मुझे वन फिफ्टी वन फिफ्टी मतलब थ्री हंड्रेड रुपया अलग से मुझे डेली का मिलेगा, वो मिलेगा मेरे किराए का। वहाँ पे मैं क्या कर सकता हूँ, देखो उन्होंने मुझे थ्री हंड्रेड दे दिया, यहाँ पे मैं अपनी बाइक लूँ, अपनी बाइक पे जा सकता हूँ या मेट्रो प्रेफर कर सकता हूँ या बस में भी जा सकता हूँ, मतलब जिसमें मुझे कम पैसे लगें। तो ऐसे जाके मैं अपने वो भी पैसे कमा बचा सकता हूँ। तो ऐसे करके आप काफ़ी सारे पैसे बचा लेते हो अगर आप करते हो। तो दूसरी चीज़ है, अगर आप ट्वेंटी फोर आवर में करते हो, अगर ट्वेंटी फोर आवर में करते हो तो उसमें आपको और ज़्यादा पैसा मिलेगा, मे बी फोर्टी थाउजेंड तक भी मिल सकता है, है ना। तो उसमें ये है कि आपका कोई खर्चा नहीं है, आपको पेशेंट के घर पे रहना है, आपको रेस्ट करने के लिए टाइम मिलता है, खाना पीना सब कुछ मिलता है, आपके कपड़े वगैरह सब वॉश होके आपको मिलते हैं, है ना, सारी चीज़ें मतलब आपको मिलेगी। और पेशेंट के रूम के साथ अटैच्ड रूम आपको एक मिल जाता है, वहाँ पे आपको पेशेंट के साथ रहना है। तो आ, मुझे लगता है अगर आ, आप मतलब एक तो ये होता है कि बारह घंटे की ड्यूटी पे पहले आपको जाना है, फिर आना है, खाना बनाना है, सब कुछ करना है ना, वो चीज़ें होती है। लेकिन ट्वेंटी फोर आवर के की ड्यूटी में ये होता है कि आपको ये सब चिंता की कोई ज़रूरत नहीं, खाना आपको वहाँ से मिलेगा, बना बनाया खाना मिलेगा, कपड़े आपके धुल जाएंगे, ठीक है, वहाँ पे आ, बाकी मतलब ना कोई आने जाने का खर्चा है, मतलब जितने भी पैसे आपके सारे सेव है अगर आप करना चाहो तो।
आप अपने घर पे पैसे दे सकते हो, आप अपने लिए सेव कर सकते हो। तो ये सब चीज़ें होती है। लेकिन आ, मैं आपको ये नहीं बोलता कि आप उसकी आदत डाल लो, क्योंकि उसकी आदत जो है वो सही नहीं है। क्योंकि कई बार होता है आपको पैंतीस हज़ार रुपया कमा रहे हो या चालीस कमा रहे हो, उसके बाद आपको जब आपकी रजिस्ट्रेशन आती है तो आपको हॉस्पिटल में लगना पड़े। तो मोस्टली स्टूडेंट क्या करते हैं कि वो लगते ही नहीं है कि यार फिर मुझे मतलब चालीस से मैं सीधा पंद्रह पच्चीस पे आऊँगा, मतलब मुझे पंद्रह हज़ार कम सैलरी मिलेगी तो मैं कैसे सर्वाइव कर पाऊँगा, क्योंकि जितना आपकी सैलरी होती है ना आपके खर्चे उसी हिसाब से हो जाते हैं। तो लेकिन मैं आपको यही बोलूँगा कि अगर आपकी रजिस्ट्रेशन आ जाती है तो आप ट्राई करो वहाँ पे जाने की, हॉस्पिटल में जाने की उसके बाद। तो क्योंकि Home Care का जो एक्सपीरियंस है वो कोई मैटर नहीं करता है, इसलिए Home Care में जाने का कोई फ़ायदा नहीं है, मतलब वहाँ पे एक्सपीरियंस लेने का कोई फ़ायदा नहीं है। तो इसलिए जैसे ही आपकी रजिस्ट्रेशन आती है वापस अपना हॉस्पिटल ज्वाइन करो, लेकिन जब तक नहीं आती है तब तक आप ट्राई कर सकते हो, जब आप ज्वाइन कर सकते हो वहाँ पे और आराम से आप मतलब पच्चीस, तीस, पैंतीस, चालीस हज़ार तक सैलरी कमा सकते हो। मुझे पता है बहुत सारे स्टूडेंट होंगे जो ये वीडियो देख रहे होंगे और कुछ जॉब वाले भी होंगे, कोई हॉस्पिटल जॉब कर रहा होगा वो भी सोचेगा यार एक बार मैं भी ट्राई कर लेता हूँ। तो वो आपकी मर्ज़ी है, मैं किसी को फोर्स नहीं कर रहा हूँ जाने के लिए, अगर आप जाना चाहते हो तो आपकी मर्ज़ी है। तो वहाँ पे क्या है कि अगर आप ऑनलाइन देखते हो तो ऑनलाइन में थोड़ी यही होता है, आपको कई बार नंबर नहीं मिलता, कई बार आपको कांटेक्ट नहीं मिलता। लेकिन यहाँ पे अंतारा में मेरा एक फ्रेंड है ऑलरेडी, तो उसने ही एक्चुअली मुझे ये बोला था कि वहाँ पे स्टाफ की ज़रूरत है। तो मुझे जो कि डेली डेली बहुत सारे मैसेज आते थे, इंस्टा पे भी आते थे और यूट्यूब पे कमेंट्स पे भी आते हैं, टेलीग्राम पे भी आते हैं कि कोई हॉस्पिटल बताओ या कोई भी ऐसी जगह बताओ यहाँ पे हम काम कर सकें। मतलब कुछ कुछ तो स्टूडेंट ऐसे बोलते हैं कि चाहे हमें फ्री में रख लो, किसी मतलब कम पैसे में रख रख लो, लेकिन हमें कहीं लगवा दो। तो उनके लिए स्पेशल ये वीडियो है कि, कि आपने nursing करी है, अपने पैसे लगाए हैं तो आप उस पर अपनी सैलरी भी डिज़र्व करते हो। तो अगर किसी ने भी जाना है तो मोस्ट welcome है, कोई भी जा सकता है और अच्छे पैसे भी कमा सकते हो, घर पे फ्री बैठने की भी ज़रूरत नहीं है। अपना जाओ, अपना पैसे कमाओ और जब आपकी रजिस्ट्रेशन जब तक नहीं आती है तब तक मज़े से काम करो। तो दोस्तों इसके साथ साथ आ, मैंने डिस्क्रिप्शन में एक और लिंक दिया है, तो वहाँ पे क्लिक करके आपको, अगर आपके पास सीवी नहीं है तो आपको क्या करना है, नीचे मैंने जो लिंक दिया है वहाँ पे जाके जस्ट जो डिटेल फिल करनी है, रिक्वायर्ड डिटेल्स है वो आपको फिल करनी है। आपका नाम, आपकी एज, आपने कहाँ से स्टडी करी है, क्या क्या जी एन एम है, बी एस सी है, क्या एक्सपीरियंस है या फ्रेशर है, मतलब जो भी रिक्वायर्ड वो हो गए बॉक्स वहाँ पे आपको फिल करना है और सबमिट कर देना। तो वो आपका रिज्यूम सीधा मेरे पास आ जाएगा, बन के आपकी डिटेल्स आ जाएगी, तो फिर मैं वो आगे फॉरवर्ड कर दूँगा। तो दोस्तों अगेन फिर से मैं यही बोलना चाहता हूँ कि Home care की आदत नहीं डालनी, क्योंकि ज़्यादा पैसे मिलते हैं, तो इसलिए हमें कई बार आदत हो जाती है इस चीज़ की। तो जब तक रजिस्ट्रेशन नहीं आती है तब तक रहो, उसके बाद आप अपना हॉस्पिटल ज्वाइन करो, बाकी आपकी मर्ज़ी है, आपको सोचना है आपको करना है या नहीं करना है। तो अगर इंटरेस्टेड हो तो नीचे लिंक दिया हुआ है, वहाँ पे जा सकते हो, अगर नहीं है तो आप इस वीडियो को स्किप कर सकते हो। तो दोस्तों आज की वीडियो के लिए बस इतना ही था। I hope कि मेरे द्वारा दी गई जानकारी आप सबके काम आएगी। तो अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करना ताकि उनका भी बेनिफिट हो सके अगर वो भी फ्री बैठे हैं। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।
It's caught in the crossfire.